हेलो और नमस्कार दोस्तों तो स्वागत है आपका अपने चैनल पर तो आज का टोपिक हमारा रहने वाला है कि फायर वाल जो होता है फॉर्टीनेट का उसको वर्चुअल हम कैसे कंफिगर करेंगे और उसके लिए क्या-क्याम करना होगा तो इस वीडियो में आज हम वही कुछ देखेंगे पीछली वीडियो में मैंने बताया है था कि फॉर्टीनेट क्या होता है और फॉर्टीनेट के जो डिवाइस से हैं चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तो चलिए सुरू करते हैं आज मैं आपको हाइपर वी पे फोर्टिंगेट फायरवाल को वर्चुली कैसे कन्फिगर करेंगे यह बताऊंगा तो इसके लिए हमें सबसे पहले विंडो 10 में हाइपर वी को एनेबल करना हुगा इसके लिए हमें विंडो आर प्रेस करके एप वीच.cpl टाइप करके एंटर प्रेस करना हुगा इससे हमारा इंस्टॉलेट प्रोग्राम लिस्ट खुल जाएगा इसके बाद हम टर्ण विंडो फीचर्स ओन और ओफ वाले ओप्सन पर किलिक कर देंगे इसके बाद हमारा यह डायलग बॉक्स खुल जाएगा तो इसमें हाइपर वी को हम सेलेक्ट कर देंगे रेडियो बटन को और देख लेंगे कि दोनों सेलेक्ट है या नहीं है इसके बाद ओके प्रेस कर देंगे तो यह सर्चिंग रिक्वाइड फाइल लिग के आ रहा है जाने कि यह प्रोग्राम लिस्ट को सर्च कर रहा है कि अप्लाइंग चेंज हो जाएगा इसके बाद और यह हमारा फीचर्स ऑन हो जाएगा विंडों का हाइपर वी वाला तो देखिए अब यहां पर हाइपर वी की सर्विस इनेबल हो गई है अब यह स्टार्ट के लिए मैनेज़ा तो इसके बाद हम इसस्टं को रियर्ड कर देंगे और रियर्ड स्टार्ट होने के बाद हमारी सर्विस ओन हो जाएगा यह सच बार में सर्च करेंगेuं… हाईपर वी walk-dash सर्च करते हमारा हाइपर भी मैंनेजर में अपन सामनけ सामने दिख जाएगा तो इसससी पें हम क्लिक कर देंगे तो यह हमारा ओ पन हो जाएगा तो आफ देखिए यह हमारा है mall मेनेजर ओपन हो चुका है और यहां इस पर एक option लिख के आ रहा है जो हमारे desktop करके जो लिख के आ रहा है वह हमारे laptop का नाम है computer नेम जो होता है वह है चलिए मैं दिखा देता हूं अपने computer का नाम प्रपरटीज में जाके तो यहां दीश पीचेश लिख करूंगा और इस पर राइट किलिक करके प्रपरटीज में जाओंगा तो यहां पे हमारे computer का नाम दिख जाएगा आपको देखिए यही वाला नाम है जो वहां पर सोड़ा है देखिए सेम वही नेम है तो अब हमारा हाइपर भी इंस्टॉल हो चुका है अब हमें इसको कन्फिगर करना हो इसको कन्फिगर करने के लिए में 4048 की ISO इमेज की जगुरत होगी जिसके लिए हम हम उसके website पर जा के उसको download करना होगा तो support.48.com पर यहां पर log in करके उसको download करना होगा और इसके हमें इस पर register करना हुआ तो register मैं पहले ही कर चुका हूँ अगर आपको registration वाली वीडियो देखनी हो तो आप कमेंट bonks में मैसेज करोगे तो मैं वह भी अपलोड कर दूँगा लेकिन अभी यहां पर हम डाइडेक्ट लॉग इन करेंगे और लॉग इन करके मैं दिखाऊंगा कि इसके इसे इमेज को कैसे हम डाउनलोड करेंगे तो चलिए करते हैं लॉग इन तो हम मेरे सिस्टम पर यह पहले साही लॉग इन है तो हम आईडी पासपर्ट डालने के जुरूरत नहीं पड़ी और यह आटोमेटिक लॉग इन हो चुका है अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक जरूर कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ सेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा तो यह देखिए ऐसा है कुछ इसका डैसबोर्ट फॉर्टिनेट का तो इसके प्रोफाइल प्रोड़क्ट देखते हैं प्रोड़क्ट इमेज पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद हमें अपना हाइपर वी के लिए हमें इमेज डाउनलोड करना होगा यह सो वाला जो हमें हाइपर वी पर कंफिगर करना है तो देखते हैं यहां पर इसके प्रोड़क्ट कई सारे हैं तो हमें सेलेक्ट नेट कंपनी के कई सारे प्रोडट आते हैं लेकिन हमें अभी 40 जा करना आइसे हम 40 को सेलेक्ट करेंगे और यहां पे हैपर वी के लिए चाहिए हमने वह इमेज जिसका यूज हम करने वाले सब्सक्राइब करेंगे और हमें सेलेक्ट करने के आउट डॉट हाइपर डॉट जीप फाइल यह डाउनलोड हम में करना है के लिए हाइपर भी पर तो चलिए डाउनलोड पर किलिक कर देते हैं और यह हमारा डाउनलोडिंग सुड़ू हो गया है अब यह इंटरनेट की स्पिर्ट जितनी होगी उसी साथ से टाइम लगाएगा तो देखिए अब लगबग डाउनलोड कंप्लीट होने वाला है और यह डाउनलोड कंप्लीट हो चुका है मेरा तो इसको उपन करने के लिए आपको कोई भी आप जीप फाइल ओपनर यूज कर सकता है जो भी आपके सिस्टम में हो मेरे पास सेवन जीप यूज करता हूं मैं तो सेवन जीप है तो यह डाउनलोड से मैं इसको कट करके तो यह डेक्स्टॉप पर मैंने पेस्ट कर दिया और इसको यहां पर राइट किलिक करके इसको मैं एक्स्ट्रक्ट कर लूँगा डेक्स्टॉप पर तो हमारी सारी फाइल एक फोल्डर में आ जाएंगे तो यह देखिए इसमें कुछ फाइल से हैं सनेपसोट नाम के है इसके अंदर कोई फाइल नहीं है और यह वर्चूल हार्डिक्स है जिसमें यह फॉर्टिनेट वाला इमेज है हार्डिक्स के रूप में तो इसी फाइल को हमें हाइपर वी पर कन्फिगर करना है तो चलिए देखते हैं कि हम कैसे करेंगे तो इसके लिए सबसे पहले हमें हाइपर वी को ओपन करना होगा तो आएए देखते हैं हम यहां पर हाइपर वी को ओपन करते हैं और यह हाइपर वी हमारा ओपन हो गया है तो इस पर अब निव टैप पर किलिक करना है और यहां किलिक करने के बाद सामने दिख रहा है virtual machine का option hard disk का option और floppy disk का option तो यहां हम virtual machine वाले option को select करेंगे और इसको select करने के बाद हमारा new virtual machine creation के लिए एक नया टैब खुल के सामने आ जाएगा तो इस पे हमें next button पे click करना है और यह जो name के लिए आ रहा है इस पे हमें अपने system का नाम देना होगा तो मैं यहां पर 40 लिखूंगा simply और next पे click कर दूँगा और यहां पर हमें generation one ही select रहने देना है और इसके बाद next पे click करेंगे और रहा है यहां पर और यहां पर connection के लिए आ रहा है तो हम यहां पर default connection को choose करेंगे default को ताकि हमें network मिल सके वर्चुली अब यहां पर हार्डिक्स का option select करने के लिए आ रहा है तो हम यहां पर वर्चुवल हार्डिक्स सेलेक्ट करेंगे जो कि हमने पहले ही फोर्टीनेट का डाउनलोड करके रखा है तो वह करने के लिए हमें पहले यह desktop से फाइल को मैं cut paste करूंगा सीड्राइब में और यहां पर सीड्राइब में इसको पेस्ट कर दूँगा और पेस्ट करने के बाद इस फोल्डर का मैं नाम चेंज कर दूँगा और इसको सिंपली लिख दूँगा 40 यह हमारा फोल्डर यहां क्रियेट हो गया तो अब हम वर्चुल वाले सेकंड वाले टैप पे जाएंगे यूज एक्जिस्टिंग वर्चुल हार्डिक्स तो इसमें ब्राउज करके हम वहीं सीड्राइब में जहां भी इसको पेस्ट किये थे वहां जाएंगे 60 दिस्टिसी के बाद सीड्राइब इसको क्लिक करेंगे और हमारा फोल्डर दिख पेस्ट क्लिक करेंगे और सब्सक्राइब लूए प्ज़क्स वाले प्लूंव जाएंगे और यहां पर करेंगे और यहां बदाओ जैण और यहांस सेलेक्ट हो गया में to प्रास्ट पर क्लिक कर देंगे और यहोगया हमारा फिनिसे कि ट्रीक कर देंगे रहा मसई तैयारि को गया है constitution project particles पर क्लिक करेंगे चैनल सबस्क्राइब इस क्लिक कर देंगे तो हमारा हमार्च का मसीन पर स्थार्ट हो जाए और कि देख़ Oh स्टार्टिंग वर्चूल मसीन अभी सर्विसेज रण हो रही है आप यह देखी है हमारा स्टार्ट हो गया है लोडिंग सूरू हो गया सिस्टम का और हमारा पार्टिस सर जो है और ठन हो गया है को पर यह मैं 해ंigor का हमारे firewall का serial number भी सामने आ गया और यह हमारा login के लिए तैयार हो गया है तो अब यहां पर simply हम स्टार्टिंग मेन्यू पर admin क्लिक करते हैं और इसका कोई भी password नहीं होता है तो हम दुबारा enter करेंगे तो यह चेंज password के लिए लिख के आएगा तो हम simply इसका password set कर लेते हैं मैं यहां पर password admin admin ही रखूंगा तो यह हमारा login हो चुका है system अब हम यहां पर एक command चलाएंगे so system interface का जिससे की हमारा IP पता चल जाएगा system का और सारे port भी दिख जाएंगे कौन से क्या है तो यहां पर देखिए हमारा port 1 पे dhcp IP आ चुका है इसी IP की help से हम इसको browser पे open कर लेंगे firewall को और browser पे open करने के बाद देखिए हमारा यह evolution license वाला open हो चुका है तो हम इस license को activate करने के लिए अपना mail id जिससे की मैंने यह file को download किया था उसी mail id को और password को डालूंगा तो यह copy हमारा activate हो जाएगा तो देखिए मैं यहां पर mail और password डाल रहा हूं और ok करूंगा उसके बाद यह restart के लिए पूछेगा और restart होने के बाद license हमारा active हो जाएगा तो यहां पर mail के पर click कर दिया है और हमारा firewall restart हो रहा है देखिए यहां पर black screen पर भी दिखा रहा है तो अब यह start होने के बाद firewall को दुबारा on करके हम उस IP को access करेंगे तो देखिए हमने IP के through firewall को access कर लिया है और यह हमारा interface खूल के आ admin रखा था तो अब यहां पर login पर click कर दूँगा तो यह हमारा firewall login हो जाएगा तो देखिए हमारा virtual firewall login हो चुका है और यह हम इस डिवाइस दिवाइस नोट रिवर 148 converter service तो यहां पर हम यह लेटर पर click कर देंगे और यह आ गया host name select करने के लिए तो हम अपना system का host name select कर तो यहां पर मैं simply 40 ही रखूंगा और okay पर click कर दूँगा और यह optimal पर ही रहेगा और okay पर select कर दूँगा तो यह देखिए हमारा firewall login हो चुका है विल्कुल हमारा dashboard open हो के सामने आ गया है और यह dashboard देखने से कहीं से भी नहीं लग रहा है कि हमने virtual पर बनाया है या original firewall को login किया है देखिए हमारा सारे services सामने दिख रहे हैं यहां पर और इसका नाम भी आ रहा है virtual machine लिखके हमारा तो देखिए इंटरफेस हमारा login हो चुका है firewall का successfully अब इसको कैसे configure करेंगे इसकी services को कैसे यूज करेंगे और कैसे practical करेंगे यह सब चीजे मैं आपको अपने अगले आने व subscribe कर दीजिए और अपने friends circle में share कर दीजिए तब तक के लिए धन्यवाद मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए धन्यवाद बाए बाए